क्रिस्मस स्पेशल हलो एंड वेलकम तो स्वाद अनुसार जैसे कि आप देख सकते हैं, आज हमारा क्रिस्मस स्पेशल है तो आज मैं आपके लिए लाया हूँ एक नहीं बल्कि तीन बहुत ही आसान मग के क्रस्पीज तो आएए शुरू करते हैं सबसे पहले हम जिम जैम बिस्किट्स को मिक्सी में ग्राइंड करेंगे ताकि वो एक फाइन पाउडर बन जाए और यह हमारे केक का मैदा होगा यह देखिए हमारा फ्लावर बिलकुल तयार है अब हम इसको एक और बोल में निकाल लेते हैं ऐसे ही हम बाकी के बिस्किट्स को भी ग्राइंड कर लेते हैं अब हम मैदे में डालेंगे 3-4 टी-स्पून बेकिंग पाउडर और 1-2 टी-स्पून वनिला एसेंस इसको हम अच्छी तरह से मिक्स कर लेते हैं अब हम इसमें धीरे-धीरे दूर डालेंगे जब तक कि हमें हमारी डिजाइड कुंसिस्टेंसी ना मिलें जैसे कि आप देख सेते हैं इसकी कुंसिस्टेंसी बिल्कुल सही हो चुकी है आपका बैटल भी ऐसा ही लगना चाहिए जैसे कि ब्राउनी या क्यक का बैटल हो अब हम इसको हमारे मग में डालेंगे अपने मग में बैटर को आफ से थोड़ा सा कम तक फिल किजिए ताकि वो अवरफ्लोव ना हो जगाए माइक्रोव चेंदर अब हम इसे माइक्रोव में डालेंगे और यह आपके microwave पे depend करता है कि आप इसको दो मिनिट के लिए पकाएंगे या फिर तीन मिनिट के लिए अब हमारा मग केक बिलकुल तेयार है लेकर हम इसको चेक कर लेते हैं उसिंग दे स्क्यूर चेस्ट जैसे कि अब देखसके हैं इसकी वर बिलकुल साफ है और इसका मतलब है कि केक पक चुका है आएए अब हम इस मग के को थोड़ा सा गार्मिश करेंगे पहले हम जिम जैम बिस्किट्स का जो जैम है उसको निकालके हम ऊपर से डालेंगे अब हम इसमें डालेंगे दो जिम जैम के बिस्किट्स और यह रहा आपका जिम जैम मग केक बिलकुल तयार तो आएए अब हम दूसरी रेस्पी की और बढ़ते हैं लेकिन इन रेस्पी की खास बात यह है कि इनके इंग्रीडियन्स और प्रोसेस बिलकुल सेम रहते हैं हुआए हम ऐसे ही बर्बन चॉक्रिट मग के टियार करते हैं तो यह रहा हमारा बर्बन चॉक्रिट मग केक बिलकुल तयार आएए अब हम इसे तुरा सा गार्निश कर लेते हैं कुछ चॉक्रिट चिप्स के साथ और कुछ बिस्किट के साथ अब हम और इंज ट्रीट मग केक बनाते हैं तो यह रहा हमारा ओरेंज ट्रीट मग केक बिलकुल तयार आएए अब हम इस पर थोड़ा था गार्निश करेंगे मेरे पास यहां पर यह डार्क चॉकर सॉस है जो कि हम उपर लगाएंगे और स्प्रेड करेंगे और अब हम इसमें डालेंगे और इंज ट्रीट मग केक बिलकुल तयार तो यह रहे हमारे तीन सॉपर इजी मग केक बिलकुल तयार इस holiday season आप इनको जरूर बनाए और सबको खिलाए और प्लीज हमें बताये कि आपको यह recipe कैसी लगी wishing you all a very Merry Christmas from all of us here at Swad Anussar.